जय हिंद साथियों, आप देख रहे हैं सरकारी जॉब रिपोर्टर, जिसमें हम बात करने वाले हैं painter General सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम के लिए। कुछ हमारे पास कुछ ऐसे question हैं जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं ITI सेकेंड ईयर painter के लिए। तो आइए बात करते हैं। Question number one, spray gun किसकी सहायता से वर्क करती है? ऑप्शन, द्रवित वायु, पंप, हाइड्रोलिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है आंसर ए, द्रवित वायु। इसका आंसर है द्रवित वायु। आप जानते हैं जब स्प्रे गन चलती है तो उसमें से हवा वायु निकलती है, इसी वजह से। question number two पे आते हैं। जब बड़ी एरिया में पेंट करना होता है तो किन उपकरणों का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन, ब्रश, रोलर, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सी, ब्रश और रोलर, ये दोनों ही पेंट में काम करते हैं। चलिए question नंबर थ्री पे आते हैं। जब पेंट की तली पर लगाई जाती है तब किन उपकरणों का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन, ब्रश, रोलर या स्प्रे गन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सी, स्प्रे गन। चलिए अगले question पे आते हैं। question number four, किसी द्रव को छोटी-छोटी बूंदों में बांटता बांटने को क्या कहते हैं? डिफ्यूजन, ऑटोमाइजेशन, डिसइंटीग्रेशन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है question नंबर बी। अगले question पे आते हैं। question number five, किसी पुरानी व असमान सतह पर पेंट करने के लिए सबसे सस्ती विधि क्या है? ऑप्शन देख लीजिए, brush painting, roller coating, spray painting या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर दोस्तों होगा question brush painting, जो पहला ऑप्शन है। अगले question पे आते हैं। जंग किसका उत्पादन करती है? नाइट्रोजन ऑक्साइड का या ऑक्साइड का या कार्बन कार्बाइड का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों question number B, oxide.
question number अगला, जिस पाइप से क्षार ले जाते हैं उसका कलर कैसा होता है? क्वेश्चन ऑप्शन देखिए, एल्यूमिनियम, समुद्री हरा, गहरा बैंगनी या स्मोक ग्रे। तो इसका राइट आंसर है वन, एल्यूमिनियम। दोस्तों आप जानते हैं जो पाइप से क्षार ले जाते हैं उसका कलर एल्यूमिनियम कलर का होता है। नेक्स्ट question पे आते हैं, धात्विक सतह का कम होना क्या कहलाता है? एक्सीडेशन, पेशवेशन, कैरोजन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है B, passivation. Next question, paint shop में किस फायर एक्सटिंग्विशन का प्रयोग करते हैं? ऑप्शन कार्बन डाइऑक्साइड का, पाउडर का या इनमें से दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer A, carbon dioxide होता है। नेक्स्ट question पे आते हैं, अगर एक पर क्लीनिंग है और दो पर पुट्टी है, तीसरे पर प्राइमर है और चौथे पर पेंट है, तो इनका सही क्रम क्या होगा? नेक्स्ट question पे आते हैं, सॉरी, तो इस टेन का आंसर होगा question नंबर बी, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्लीनिंग करेंगे, उसके बाद हम लोग उस पर प्राइमर चढ़ाएंगे, फिर उसके बाद पुट्टी करेंगे और चौथे पर पेंट करेंगे। नेक्स्ट question पे आते हैं, पेंट के शेड को बदलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? question number ग्यारह है ये, और इसका राइट आंसर है बी, स्टेनर का प्रयोग किया जाता है। जब कभी भी हम शेड को बदलने के लिए उसका प्रयोग करते हैं तो वहाँ पे स्टेनर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट question पे आते हैं, जिस पाइप में हवा ले जाते हैं उसका कलर कैसा होता है? दोस्तों question नंबर बारह है, जिस पाइप में हवा ले जाते हैं उस, उसका कलर कैसा होता है? तो उसका कलर आसमानी होता है, आसमानी नीला होता है। नेक्स्ट question पे आते हैं, जंग का निवारण कैसे किया जाता है? question नंबर तेरह है ये, और इसके ऑप्शन है जैविकीकरण से, पेंट से या इनमें से दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आंसर सी, दोनों, ए और बी दोनों। नेक्स्ट question पे आते हैं, धातु का स्वतः जंग लगाने का क्या कारण है? ऑक्सीडेशन, पॉजिवेशन या इनमें से दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ए है, ऑक्सीडेशन का मतलब ये होता है कि जल के साथ में ऑक्सीजन जब मिल जाती है तो वहाँ पर जंग लगने लगती है धातु पर। नेक्स्ट question पे आते हैं। Question number fifteen in this last question, enamel paint किस पर आधारित है? ये question नंबर पंद्रह है। इसके ऑप्शन देख लीजिए, पानी, ऑक्लेट या तेल या ऑक्लेट पर, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आंसर सी, तेल और ऑक्लेट दोनों पर है। दोस्तों ये थे हमारे सेकेंड ईयर के painter General के question. दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और हम लोग जल्द ही इस पे नए question डालेंगे। कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.